हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग मैं शांत अनुसिंग का फिर से आपका सौगत करता हूँ एटिप स्टार लर्निंग प्रेटफॉर्म पे अगर तुम्हें जेही एवाम नीट 2021 एवाम 2022 का प्रिपरेशन गर रहे हैं तो तुम्हारा एक सवाल हमेशा ही रहता है कि सर कौन सा बुक हमारे लिए बेस्ट होगा इस प्रिपरेशन के दौरान मुझे कौन-कौन से बुक लगानी चाहिए किसकी थोड़ी पढ़नी चाहिए कौन theoretical point of view से अच्छे बुक है कौन numerical point of view से अच्छे बुक है जेई एवं नीट 2021 एवं 2022 2020 की बात तो मैं नहीं करूँगा तो कि उनके पास time कम है तो उनके लिए बता दूगा कि उनको अभी क्या करना चाहिए दो मेने में अगर उनको books पढ़ना या book solve करना है तो बागी mainly discussion 21 एवं 22 वालों के लिए ही सिमित होगा ठीक है तो start करते है lecture lecture start करने से पहले मैं बता दूँ कि please like और share कर देना that is only the source of motivation वही motivation का source होता है start करते video ठीक है video को लास्ट तर देखना तभी पूरा clear picture हो पाएगा video start करने से पहले मैं बता दूँ कि 15 को दो बजे हमारा registration start हो रहा है AOTS का ATP online test series का one of the best test series है बहुत relevant है और सबसे खास बात है किस test के साथ video solution भी मिलेंगे जिससे तुम paper का analysis और अच्छे तरीके से कर सकते हो 15th 2 p.m इस समय register करोगे तो discount मिल जाएगा test series तो सबको लेना ही लेना है तो ATP का लोगे तो best रहेगा ठीक है चलो start करते है सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं जेही वालों की जो 2021 या 2022 में exam देने वाले तीन कहने गड़ी की book होती है एक क्या होता है एक होता है numerical problem based जिसमें numerical problem ही होते हैं और एक होता है common जिसमें दूनों ही होते हैं अगर मैं numerical point of view से बात करूँ, तो चाहे तुम 21 वाले हो या 22 वाले हो, previous year J means एवं advance, ये book तो compulsory है, ये चाहे कोई view उसको ये book लगाना है, सबसे important बात मैं पहली बता दूँ, यहाँ कई सारे बचों का message आने वाला है, कि sir मैं किसी coaching में हूँ, मैं LN में हूँ, मैं resilience में हूँ, या कई सारे कोई भी branded coaching में हो, तो मेरे पास उसका module है, मेरे पास उसका module पढ़ा हुआ है, तो क्या module करना सही है, अगर तुम किसी coaching में हो, तो सबसे पहले बता दू, module के अलावा तुम्हें और कुछ भी नहीं करना, उसके अलावा तुम SCV और previous year कर लेते हो, enough है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो self study कर रहे हैं, जो YouTube के तुरूप पर रहे हैं, और जिनको actual में requirement एबुक की, अगर तुम किसी बड़ी coaching में हो, तो तुम्हें किसी भी चीज की आविशकता नहीं है, सिवाए तुम अपने module को proper करते हो, तो, उसके अलावा supplement में तुम SCV कर सकते हो, previous year क कर सकते हो, साथ में iridoff भी कर सकते हो, पहली मेंने clear कर दिया यह, अगर तुम किसी coaching में हो, तो याद फिर तुम्हारे पास किसी coaching का module है, तो, मैं उनकी बात करते हैं, जो घर पे बैठ का self study कर रहे है, numerical point of view से सबसे best market में book है, IT के लिए, वो है previous year, J.E. का और अपना advance का, और तुम कर सकते हो, लेकिन priority पहले इसको देना, ये करने के बाद level increase करना है, numerical point of view से, तो iridoff के selected problems कर सकते हो, पहली बार हो सकता है, तुम सारा नहा करो, तो selected problems कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद theoretical point of view से, NCRT बहुत अच्छी book है, बहुत प्यार से उसने theory बताई है, बहुत प्यार से, बहुत अच्छी से explain किया है चीजों को, तो NCRT बहुत अच्छी book है, इसके रावा market में theory के हिसाब से, कई सारी book है, इसके बाद जो सबसे best मैं मानता हूं, theory के हिसाब से, वो आता है, Resnick holiday, लेकिन Resnick holiday, theory काफी, काफी, बहुत मोटी book है, अब ये 22 वाले तो पर सकते है क्योंकि उनके बाद बहुत टाइम रहता है, वो easily अराम से ये book पढ़ें, और मैं यही guidance देता हूं, जो 11th में है, वो बहुत जादा theory पढ़ें, जो कि theory पढ़ने के बाद कई सारी चीजे अपने को clear होती है, लेकिन जिनके पास already एक ही साल है, वो बेटर यही रहेगा कि या जितना theory तुम पढ़ोगे उतना अच्छा रहेगा, अगर तुम 11th में हो तू, 11th में हो तू, बागे 21 वाले, NCRT, SC Verma, common book क्या है, common book ऐसे book है, जिनमे numerical के साथ-साथ theory भी है, उसमें, इन सम्में, सबसे top पे है, जो गीता भी है, Bible भी है, Quran भी है, physics का, that is SC Verma, तुम कभी सु कि इसके जो numerical है, वो zero level से start करता है, और अच्छे level तक लेके जाता है, बहुत gradually level increase करता है, इसे लिए जब भी कोई बच्चा 11th में हो, या 12th में हो, या 13th में हो, ये book बनाने के लिए हर को ही recommend करता है, कि तुम्हारा basic से high level तक तुम्हारा concept strong करना है, तो SCV कर सकते हो, और SCV क ये सबसे खास बात क्या है, कि इसका हर एक line, हर एक question, चाहे वो objective हो, चाहे वो short answer हो, चाहे वो exercise हो, चाहे वो example हो, चाहे वो theory हो, हर कुछ important है इस book में, तो ये सबसे best book होगा, concise theory पढ़ना है, अगर तुम 21 में हो, तुम्हे concise theory पढ़ना है, कम theory पढ़ना है, ज्यादा understanding चाहि detail तो इसमें और इसमें दिया ही हुआ है, बट concise theory के लिए बहुत अच्छी book है, और numerical के लिए तो कोई जवाब ही नहीं है, इसका book, पहली बात, basic के लिए, basic strong करने के लिए, उसके अलाबा मारके ने बहुत सारी book है, बहुत सारी book है, एक आता है अपना, अर्यंत का, ये DC पा बुक हो, या फिर अपनी ये किस की है बाई, तो ये आशी सरोरा सरकी physics galaxy है, तो ये चारो book जो है, इसके अलाबा ही बहुत सारे book है, देखो मैं सही बता हूँ, अगर तुम से SC बढ़वा नहीं बनता है, तो तुम यहां भागते हूँ, ये fact है, मतलब ये सोचो खुद, कि म मज़ा आ गया, हाँ, यही book अच्छी है, यार एक बात बताओ, ये book best है, अगर ये नहीं बनता है, तो तुम हारी weakness है, तुम कोशिस को इसको बनाने का, होता है, कई बार ऐसा होता है, कई बार SC वर्मा हम first attempt में नहीं लगा पाते हैं, उसके लिए इन चारों में कोई भी एक book ले सकते हो तु, कि उसका example, कई बार example देखके अपने को लगता है, कि हाँ, example देखने के बाद भी कई सारे questions कई बार लग जाते हैं, तो इनका तुम use कर सकते हो example के लिए, बर मैं पहली बता रहा हूँ, कि सबसे first priority SCV को देना, अगर ये तुम से book नहीं लग रही है, वो त इसको complete करो, इसके अलावा, ये चाड़ों में से तुम कोई एक book reference के लिए ले सकती हो, जिनके example देखके, कई बार होता है कि numerical सार नहीं लगता है, तो मैं example देखना हूँगा, एक chapter में 50-60 example देख लिया, तो idea लग जाता है कि question को approach कैसे करना है, वो develop हो जाता है, example देखने के इनके examples तुम कर सकते हो, but numerical point of view से यार इस ही को करना है, इस से भागना मत, please इस से भागना मत, मैं अपने time में मेरे ये guru थी, अनुराग मिस्राशा, तो मैं इनकी book प्रेफर करता था, मैं अपने time में इनकी book ही परता था, supplement में, इनकी book ही रखता था, बाकि मैं तो उस time में य यही था से वर्मा और यह दो supplement में मैं रखता था, अपने time में, और साथ में यह रोग और यह सब तो रहता ही था, यह सब तो था ही, यह भी था मेरे पास, थोड़ी के लिए, तो यह अपना पूरा broad है, इसके अलावा market में कई सारे book हैं, but मैं यही प्रेफर करूंगा, तो म यह यह और यह बस, यह यह और यह बस, और कुछ भी, next, अब आते है अपन need वालों पे, यह need वालों का क्या हाला है, यह बड़ा slow है पता है, अब ठीक है, need वालों का क्या हाला है, need 2021, need 2022, need वालों के लिए चादा books तो नहीं है, बट हाजू भी है, काफी है, सबसे पहले numerical point of view से, previous year need और aims का जो भी objective question है, वो लगाना है, क्योंकि 20% question यहाँ से repeat होंगे ही होंगे, data change हो सकता है, बट 20% question यहाँ से guarantee repeat होते है, यह ध्यान रखना, तो सबसे important तो यह है, इसके बाद, दूसरे number पर जो numerical point of view से important है, वो है, NCRT fingertips, चाहे तुम MTZ का ले लो, या आज को तो ब medical problem create करके बनाया गया है, NCRT neat वालों के लिए बहुत important book है, तो यह बहुत अच्छा रएगा NCRT fingertips, उसके अलावा, theory point of view से, NCRT तो है, theory बहुत अच्छी दी हुई है, अगर तुम्हारे पास time है, 22 वाले हो, तो theory तुम यहाँ से भी पर सकते हो, wrestling holiday से भी थोड़ी पर सकते हो जो कि theory यार, physics की theory, हर, मतलब हर के लिए, neat वालों के लिए भी और means वालों के लिए, theory तुम्हें हर book का पर सकते हो, theory में कोई दीकत नहीं, numerical का level plus minus होता है, numerical के लिए में बता दिया, theory तुम इन दोनों का use कर सकते हो, या फिर university और physics भी ले सकते हो, कोई दीकत नहीं, theory के theory का exercise छोड़ सकते हैं, but objective, short answer और example, ये तुम गर सकते हो यहां से, और इसकी छोड़ी भी पर सकते हो, exercise तुम्हारे लिए optional है, exercise अगर तुम्हारी इच्छा है कि अपना level को बढ़ाना है, तो तुम exercise यहां से कर सकते हो, बहुत अच्छा रहेगा, आखड़ी के 10-15 कोशन जो level boost up करने के लिए, concept strong करने के लिए इस book का use कर सकते हो, इसकी theory, इसका objective, इसका short answer बहुत इच्छा है, बहुत इच्छा, seriously, तुम भी गर सकते हो, उसके अलावा, singage की भी book आती है, ऐसा नहीं, singage की book आती है, need वालों के लिए भी आती है, तो मैं यही बोलता हो, अगर यह करत हो जाता है, सारा कुछ आता है, बड़ जब मैं numerical देखता हो, तो मेरा approach डेवलप नहीं हो पाता कि मैं कैसे इसको approach करूँ, तो उस case में, तुम कोई भी एक standard book ले सकते हो, चाहे वो singage की हो, या अरियंत की हो, जिसमें कई सारे example दिए गये हैं, मैं पहली बताता हूँ, यह ब numerical practice कर सकते हो, ठीक है न, तो यह उनके लिए था, जो लोग भी self study कर रहे हैं, अगर तुम किसी coaching में पर रहे हो, तुमारे पास coaching का module है, that is best, मतलब उससे और कुछ चाहिए नहीं, उसके लावा अपने हो कुछ भी नहीं करना, उसके लावा यह दुनों काफी है, अगर तुम स्लेवस है, वो सब कुछ दिया गया है, जीतने भी test है, वो नीचे link में दिया गया, link में तुम download भी कर सकते हैं उनको, और तुम easily AOTS, तुमें क्योंकि test series का तो सब को जड़त ही होता है, सब को जड़त होता है, इसके साथ खास बात है कि इसके साथ video solution भी होगे, ठीक है न, कोई भी supplement के लिए एक book ले लो, बाकि जो compulsory book है, वो मैंने तुम्हें बता दिया, supplement में तुम कोई भी एक book तुम ले सकते हो, supplement में, compulsory मैंने तुम्हें बता दिया कि SCV और यह सब compulsory है, अच्छे जगर अपढ़ाई, बढ़ियां से, कोई भी दिक्कत हो, comment कर देना, मैं reply कर मिलते हैं एक ले वीडियो में, बाई, तेक केर, लाइक और शेर